बिहार के चर्चित आईएएस अधिकारी kk pathak को शिक्षा विभाग के acs पद से हटा दिया गया था। हालांकि इसके बाद बिहार सरकार ने राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में उन्हें अपर मुख्य सचिव बनाया था, लेकिन काफी वक्त गुजर जाने के बाद भी जब उन्होंने राजस्व विभाग में अपना योगदान नहीं दिया, उसके बाद अब उन्हें एक बार फिर से तबादला किया गया है। तो देखिए, अब IAS kk pathak को अध्यक्ष राजस्व परिषद के पद पर तैनात किया गया है और इसके साथ ही kk pathak बिपार्ड के महानिदेशक के अतिरिक्त प्रभार में भी बने रहेंगे। तो देखिए, kk pathak को लेकर बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, क्योंकि IAS kk pathak को राजस्व परिषद के अध्यक्ष सदस्य बनाए गए हैं। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग से उनका तबादला कर दिया गया है। चूंकि पाठक छुट्टी से लौटे नहीं, इस कारण से उन्होंने राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में ज्वाइन भी नहीं किए थे। दीपक कुमार सिंह ग्रामीण कार्य विभाग के साथ राजस्व भूमि सुधार विभाग ही देखेंगे। और इसके साथ ही kk pathak को लेकर बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, क्योंकि kk pathak शिक्षा विभाग में अपने फैसले को लेकर अक्सर चर्चाओं में रहते थे। उन्होंने जून 2023 में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव acs के रूप में पदभार संभाला था और जिसके बाद कई ऐसे फैसले जिनके वजह से kk pathak लगातार चर्चा में रहे थे। kk pathak को देखा जा रहा था कि कई बार अलग-अलग स्कूलों में औचक निरीक्षण करने पहुंचते थे। कई चीजें जो बिहार सरकार की ओर से स्कूलों में दी जाती थी, बच्चों को खेलने के लिए दी जाती थी, बच्चों को किस तरीके से मिड डे मील भोजन जो है वह विद्यार्थियों को मिल रहा है, किस तरीके की गुणवत्तापूर्ण मिल रहा है, सभी चीजों का खासा ध्यान रखा जाता था। और ऐसे में स्कूल टाइमिंग को लेकर भी खासा चर्चे में रहे थे kk pathak और ऐसे में उनका तबादला कर दिया गया था। तबादला करते हुए उन्हें राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग भेजा गया था। हालांकि उसके बाद उन्होंने ज्वाइन नहीं किया था और जिसके बाद अब उन्हें राजस्व परिषद का अध्यक्ष सदस्य बनाया गया है। तो देखिए, kk pathak के ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी बिहार सरकार की ओर से दी गई है और ऐसे में kk pathak जो लगातार चर्चे में बने रहते थे बिहार में शिक्षा विभाग के acs के पद पर रहते हुए, चूंकि उन्होंने कई बड़े फैसले लिए थे, चाहे वो शिक्षकों के लिए, बच्चों के लिए, विद्यार्थियों के लिए, साथ ही साथ मिड डे मील जो भोजन को लेकर लगातार चर्चाएं होती रहती है बिहार में कि किस तरीके से बच्चों को खाना दिया जा रहा है, इन चीजों को लेकर भी, चाहे अलग-अलग स्कूलों में समय को लेकर, सभी चीजों को लेकर acs kk pathak जब शिक्षा विभाग में थे तो उन्होंने कई ऐसे फैसले लिए थे जिसकी वजह से लगातार चर्चे में बने हुए थे और ऐसे में उनका तबादला करके भूमि सुधार विभाग में भेजा गया था और अब उन्हें राजस्व परिषद के अध्यक्ष सदस्य बनाए गए हैं। देखिए, इस वक्त की जो बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही थी वो हम आपको बता रहे थे। तब तक के तमाम हर अपडेट को देखते रहने के लिए The India Top देखते रहें। धन्यवाद।